हाय फ्रेंड्स, आप सब लोग को फिर से cook with Banaja में स्वागत है। तो देखिए, आज मैं बहुत ही स्पेशल भोग लेके आई हूँ जो जगन्नाथ टेम्पल में स्पेशली ये बनता ही है और इसको Kanika कहते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए हमारा Kanika जो है बहुत ही खिला खिला बना है और ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगा था। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इसकी तैयारी शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है अरवा चावल, सिंपली अरवा चावल जो आता है हम खरीद के लाते हैं, उसी वाला अरवा चावल को मैंने ले लिया है। तो मैंने एक गिलास और आधा गिलास से थोड़ा सा कम मैंने ले लिया है अरवा चावल और इसको मैं अच्छे से धो के ले लूँगी। तो चावल को मैंने अच्छे से 3 से 4 बार अच्छे से धो लिया है। तो ये चावल के बगैर आप चाहते हो तो छोटे दाने वाला जो आता है बासमती चावल, उसमें बहुत अच्छा बनता है, बहुत ही बढ़िया लगता है, उसको भी आप यूज कर सकते हो। तो देखिए मैंने कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया और भर के डाल दिया है 1 चम्मच देसी घी। अब घी भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो मैंने 2 तेज़पत्ता को तोड़ के डाल दिया है, 7 से 8 काला मिर्च, 8 से 10 लौंग, 1 स्टार फूल और 3 से 4 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची, बस इतना ही। और जो हमने किशमिश और काजू को रखा था उसको भी हम डाल देंगे। आप क्वांटिटी में कम ज़्यादा कर सकते हो जो काजू और किशमिश। अब इसको अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे, मतलब अच्छे से किशमिश फूल जाए और जो काजू है वो भी अच्छे से गोल्डन कलर का आ जाए। देखिए हमारा किशमिश भी अच्छे से फूल चुका है। तो यहीं पर हम डाल देंगे जो हमने धो के रखा था और चावल को, उसको डाल देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी। तो यहीं पर मैंने आधा चम्मच जितना हल्दी डाला है, लेकिन थोड़ा कम लगा तो मैंने बाद में थोड़ा सा और ऐड कर दिया था। तो हल्दी को हम अच्छे से चावल के साथ मिला देंगे और इसको लो फ्लेम कर देंगे और थोड़ा सा 2-3 मिनट के लिए इसको हम अच्छे से इस तरह से चलाते रहेंगे। और साथ ही में हम ऐड कर देंगे कटा हुआ नारियल, बहुत अच्छा लगता है इसमें। तो मंदिरों में ऐसे ही बनता है। तो उड़ीसा में जितना मंदिर हो या कभी भी कोई भी त्यौहार हो, मतलब जो पंडाल वगैरह जो मंदिर में लगता है उसमें ये Kanika ज़रूर मिलता है खाने को, तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो Kanika जब बनता है ना तो घर में बहुत ही अच्छा जो स्मेल खिला खिला स्मेल घर में चारों तरफ खिल जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा एक रेसिपी है, ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा। तो मैंने जितना चावल लिया है उसे दुगना पानी इसमें डाल दूँगी। अब इसको अच्छे से मिला दूँगी। इसमें नमक नहीं डालिएगा क्योंकि ये भोग के लिए बनाया जाता है तो नमक नहीं डालते। तो इसको ढक के मैं छोड़ दूँगी 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट के बाद मैं दिखा रही हूँ, देखिए सारा पानी सूखने को आया है। मीडियम फ्लेम में मैंने इसको छोड़ा था तो थोड़ा थोड़ा अभी गीला गीला है। तो इसमें हम डाल देंगे जो हमने चीनी रखा था उसको हम डाल देंगे, क्योंकि ये मीठा ही बनता है। आप इसको sweet pulao भी कह सकते हो। तो मैंने चीनी यहाँ से 4 से 5 चम्मच लिया था।
तो इसको अच्छे से मिला देंगे और फिर से ढक के छोड़ देंगे 5 मिनट के लिए। बिल्कुल लो फ्लेम कर देंगे, जितना आप गैस को धीमा कर सकते हैं उतना ही कर दीजिएगा और इसको ढक के छोड़ दीजिएगा। तो देखिए हमारा sweet pulao या Kanika बनके तैयार हो गया है, जो त्योहारों में खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अभी कार्तिक का महीना लास्ट होने को आया है, तो उड़ीसा में तो हर मंदिर में तो ये मिलता ही होगा खाने के लिए, तो इसलिए मुझे थोड़ा याद आ गया वो दिन, तो इसलिए मैंने आज बना दिया Kanika घर पे। तो बहुत ही अच्छा बना था। तो देखिए हमारा Kanika रेडी हो चुका है। तो इसको फटाफट से सर्व कर लेते हैं। भगवान जी को पहले भोग लगाएंगे, तो इसलिए मैंने पहले से ही उनके लिए थोड़ा सा निकाल लिया है। तो देखिए हमारा Kanika बनके तैयार हो गया। अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और साथ में मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ऊपर से थोड़ा सा तुलसी का पत्ता भी डाल देते हैं और एक फूल डाल देते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो गया। तो इसको आज मैं डालमा के साथ सर्व करूँगी, क्योंकि Kanika के साथ डालमा ज़रूर बनता ही है। तो thank you for watching. फिर मिलूँगी न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग से मेरा बहुत बहुत धन्यवाद।